हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आज हम करेंगे class five N C E R T Hindi lesson nine जो है, एक कविता है, एक माँ की बेबसी। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक माँ की बेबसी। इस कविता को पढ़ते समय आँखों के सामने कई चित्र बनते हैं। बचपन का चित्र, बचपन के खास समय, खेल और साथियों का चित्र। उन साथियों में एक खास साथी रतन का और एक माँ का चित्र। इसे पढ़ो और महसूस करो। कविता धीरे धीरे पढ़ने की चीज़ है, उसे मन में उतरने में काफ़ी समय लगता है। कभी कभी तो बरसों बाद हम बचपन की पढ़ी कविता पढ़ते हैं तो लगता है पहली बार पढ़ा है इसे। कविता पढ़ने के बाद मन के किसी कोने में घर बना लेती है, किसी मौके पर वह उभर आती है। कविता कहानी सबके साथ यह होता है, इसीलिए हमें इससे चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है, नहीं कि कविता एक बार में पूरी तरह समझ में आ रही है या नहीं। अगर उससे सिर्फ एक चित्र ही उभरता है तो भी कविता कामयाब है। न जाने किस अदृश्य पड़ोस से निकलकर आता था वह खेलने हमारे साथ। रतन जो बोल नहीं सकता था, खेलता था हमारे साथ, एक टूटे खिलौने की तरह, देखने में हम बच्चों की ही तरह था वह भी एक बच्चा, लेकिन हम बच्चों के लिए अजूबा था क्योंकि हमसे भिन्न था। थोड़ा घबराते भी थे हम उससे क्योंकि समझ में न, समझ नहीं पाते थे उसकी घबराहटों को, न इशारों में कही उसकी बातों को, न उसकी भयभीत आँखों में हर समय दिखती उसके अंदर की छटपटाहटों को। जितनी देर वह डरता रह, जितनी देर वह रहता, पास बैठी उसकी माँ निहारती रहती उसका खेलना। अब जैसे जैसे कुछ बेहतर समझने लगा हूँ, उनकी भाषा जो बोल नहीं पाते हैं, याद आती रतन से अधिक उसकी माँ की आँखों में झलकती उसकी बेबसी। किसने लिखी है कविता? कुंवर नारायण ने। चलिए समझते हैं इस कविता को।
इस कविता में कवि कुंवर नारायण क्या कह रहे हैं कि न जाने किस अदृश्य पड़ोस से निकल कर आता था वह खेलने हमारे साथ। रतन, एक रतन नाम का बच्चा था जो बोल नहीं सकता था, वो हमारे साथ कहीं से निकल कर अदृश्य पड़ोस जो जो दिखाई नहीं देता था उस पड़ोस से वहाँ से निकल कर आता था और खेलता था हमारे साथ, हमारे साथ खेलता था एक टूटे खिलौने की तरह। मतलब वो बोल नहीं पाता था, अपनी बातों को समझा नहीं पाता था, तो ऐसे लगता था जैसे कि वो एक टूटा हुआ खिलौना है। तो देखने में हम बच्चों की तरह ही था वो, वह भी एक बच्चा ही था, लेकिन हम बच्चों के लिए अजूबा था, लेकिन वो कुछ अलग ही लगता था हम, क्योंकि वो हमसे भिन्न था, अलग था। थोड़ा घबराते भी थे हम उससे, हम उससे थोड़ा डरते थे, घबराते थे, क्योंकि समझ नहीं पाते थे, क्योंकि हम उसकी बात को समझ नहीं पाते थे, उसकी घबराहट को समझ नहीं पाते थे, उसके इशारों में कही गई उसकी बातों को समझ नहीं पाते थे ना, उसकी भयभीत आँखों में हम हर समय दिखती उसके अंदर की छटपटाहटों को। उसकी छटपटाहटें क्यों होती थी? क्योंकि वो अपनी बात को समझा नहीं पाता था, वो बहुत सी बातें करना चाहता था लेकिन वो बोल नहीं पाता था, इसलिए वो छटपटाता था। तो वो दूसरे बच्चे उसकी बातों को समझ नहीं पाते थे, उसके इशारों को समझ नहीं पाते थे, उसकी छटपटाहटों को, उसकी घबराहटों को समझ नहीं पाते थे। जितनी देर वह रहता, जितनी देर वो खेलता था, उतनी देर उसकी माँ पास में बैठ जाती थी और निहारती रहती उसका खेलना और देखती रहती थी अपने बच्चे को कैसे खेल रहा है, उसका ध्यान रखती थी। अब जैसे जैसे कुछ बेहतर समझने लगा हूँ, कवि कहता है कि मैं जब जैसे जैसे उस बच्चे को अच्छी तरह से समझने लगा हूँ ना, कि भाई जो बोल नहीं पाते उनकी भाषा को समझने लगा हूँ, उनके इशारों को समझने लगा हूँ, तो आ, कुछ बेहतर समझने लगा हूँ उनकी भाषा जो बोल नहीं पाते हैं। अभी कुंवर नारायण जो है वो उन बच्चों की बातों को समझने लगे हैं जो बोल नहीं पाते हैं। याद आती रतन से अधिक उसकी माँ की आंखों में झलकती उसकी बेबसी। तो ये रतन से ज़्यादा उसकी माँ की आंखों में जो थी ना बेबसी थी, वो बेचारी, वो बहुत बेचारी हो गई थी, बहुत बेबस थी, क्योंकि उसका बच्चा कुछ बोल नहीं पाता था। तो वो अपने साथियों से कुछ कहना चाहता था तो तो वो भी कह नहीं पाता था। तो उसकी माँ की बेबसी उसकी आंखों में, उसकी माँ की आंखों में ज़्यादा नज़र आती थी। तो अब इसलिए वो उसके पास हमेशा बैठी रहती थी और उसकी आंखों, उसकी माँ की आंखों में अपने बच्चे के लिए बेबसी नज़र आती थी। चलिए बच्चों, कविता समझ में आई होगी आप सबको। जल्दी ही मिलते हैं हमारी नई वीडियो के साथ। के बच्चों, बाय बच्चों।